दोस्तों, अगर आप भी एक android tv का यूज़ करते होंगे तो कभी ना कभी आपको ज़रूरत पड़ी होगी कि आप अपने tv में एक browser इंस्टॉल करें जिसकी मदद से आप किसी वेबसाइट का एक्सेस ले पाएँ या कुछ भी आप सर्च वगैरह कर पाएँ अपने tv में, क्योंकि android tv होने की वजह से आप सारे काम कर पाओगे जो आप एंड्रॉयड फ़ोन में कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट तो उतना नहीं, लेकिन आप मान के चलो एट्टी परसेंट काम आप अपने tv में भी कर सकते हो। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ एक ऐसे browser के बारे में जो आपके tv के रिमोट से ही चलेगा, क्योंकि गूगल क्रोम अगर आप इंस्टॉल करते हो तो आपको कहीं ना कहीं ज़रूरत पड़ती है माउस की, सारा काम आपके tv के रिमोट से नहीं होता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको उसी ऐप के बारे में बताने वाला हूं जो आपके रिमोट से 100% चलेगी, या फिर आपको टाइपिंग करने के लिए आपको अपने फ़ोन का यूज़ करना होगा। बस आपको किसी भी थर्ड पार्टी माउस या कीबोर्ड की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। आपको क्या करना है, अपने tv का प्ले स्टोर ओपन करना है। यहाँ पर आपको साइड में सर्च कर लेना है puffin TV, P U double F I N T V, आप इसको सर्च करिए। दोस्तों यही वो ऐप है जो आपको अपने tv में इंस्टॉल करना है। मैं इस ऐप को इंस्टॉल कर लेता हूँ। अभी जैसे कि आप देख सकते हो कि puffin TV browser मेरे tv में इंस्टॉल हो चुका है। आपको डायरेक्टली यहीं से ओपन कर लेना है इसको। तो ओपन होने के बाद कुछ इस तरह से आपको इसका यूजर इंटरफेस दिखेगा। इसके बाद में कुछ ऐसा आपको होम पेज इसका दिख जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि सबसे पहले है, यहाँ पर आप कुछ भी टाइप कर सकते हो यूआरएल, वो आप यहाँ पर टाइप वगैरह कर सकते हो। इसके बाद में यहाँ पर कुछ न्यूज़ की वेबसाइट बाय डिफ़ॉल्ट सेट है, जैसे एनडीटीवी है, याहू है। तो ये यहाँ पर आपको कुछ ऐसे तीन जो है न्यूज़ की वेबसाइट बाय डिफ़ॉल्ट मिलती है। अगर आप इसके ऊपर क्लिक करोगे तो आप इस वेबसाइट तक पहुंच जाओगे। इसके साथ ही साथ यहाँ पर आपको यूट्यूब मिल जाता है और भी इंडिया टुडे, इस तरह के काफ़ी सारे रेडिफ वगैरह है। तो काफ़ी सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाती है। सिंपली आप क्लिक करिए, जैसे अगर आपको यूट्यूब पे कुछ देखना है खास करके browser के थ्रू, तो आप इस पर क्लिक करिए, आपके सामने यूट्यूब का होम पेज ओपन हो जाएगा। जैसे browser में होता है वैसे ही होम पेज यहाँ पर ओपन हो जाता है। और आप जब बैक करते हो तो आपसे पूछेगा आप होम में जाना चाहते हो, बैक जाना चाहते हो, तो आप बैक कर दीजिए। कुछ इस तरह से यहाँ पर आपको इसका यूज़र इंटरफेस मिल जाता है। अगर आपको गूगल का होम पेज चाहिए या फिर फेसबुक आपको यूज़ करना है, इंस्टाग्राम यूज़ करना है, ट्विटर वगैरह यूज़ करना है, तो आप क्लिक करिए, आपके सामने ऐसे हो जाएगा। आप यहाँ पर लॉगिन हो जाइए और आप जो है ट्विटर वगैरह यूज़ कर सकते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग दोस्तों ये ऐप मुझे लगी है। अब जैसे कि मैं आपको यहाँ पर कुछ दिखाता हूँ, चलिए मैं गूगल पर कुछ सर्च करता हूँ। आप गूगल पर क्लिक करिए, गूगल का होम पेज ओपन हो गया। अब देखिए यहाँ पर एरो आ रहा है। अब ये जो एरो है ये आपके tv के ही रिमोट से ही चल रहा है, मैं यहाँ पर माउस का यूज़ नहीं कर रहा हूँ। अब जैसे कि मैं यहाँ पर आता हूँ, मुझे कुछ लिखना है, मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो अभी आपके सामने दो कंडीशन होगी। अगर इस तरह से आपको बोलता है Use the keyword on your mobile device. तो इस केस में आपको एक ऐप को इंस्टॉल करना होगा। फिलहाल मेरे tv में शायद कुछ सेटिंग गड़बड़ हुई है, क्योंकि मैं जब भी कुछ लिख रहा हूँ कहीं पर तो मेरे मोबाइल से लिखने के लिए बोल रहा है। ये मे भी मेरी सेटिंग का कुछ इशू है। अगर आपकी सेटिंग में कोई इशू वगैरह नहीं होगा तो डायरेक्टली आपका कीबोर्ड यहाँ पर ओपन हो जाएगा आपके tv का ही, तो आप मैनुअली वहाँ पर लिख सकते हो। मतलब कि आपको अपने फ़ोन से ये टाइप करने के लिए बोल रहा है, तो आपको क्या करना है, एक ऐप को इंस्टॉल कर लेना है। ये दोस्तों आपको एक ऐप इंस्टॉल कर लेना है अपने प्ले स्टोर में, Android TV रिमोट कंट्रोल। ये गूगल का ही ऐप है। बस आपको इसको क्या करना है, इसको इंस्टॉल करके ओपन जब आप कर लोगे तो यहाँ पर आपको android tv दिख जाएगा। आपका बस ध्यान रखना, आपका फोन और आपका tv सेम सेम इंटरनेट से कनेक्ट होना चाहिए। इसके ऊपर में आप जब क्लिक कर दोगे तो ये कुछ इस तरह से आपका जो है पैड ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर अगर आप कुछ भी लिखते हो तो वो आपके tv में लिख जाएगा। आप देख सकते हो मैं यहाँ पर जो कुछ लिख रहा हूँ वो डायरेक्टली tv में लिख रहा है। तो चलिए मैं यहाँ पर आपको अपना browser ओपन करके और कुछ आपको यहाँ पर दिखाता हूँ। अब जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हो कि मैंने यहाँ पर अपनी वेबसाइट को लिख दिया है और यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे वेबसाइट का होम पेज आ गया, मेरी वीडियोस वगैरह आ रही हैं। तो यहाँ पर अगर मैं कुछ भी अपना रीड वगैरह करना चाहूँ तो आप वैसे दोस्तों मेरी वेबसाइट पर आ सकते हो। यहाँ पर आपको कुछ अलग टाइप के कंटेंट देखने को मिलेंगे, जो इसकी मैं वीडियो नहीं बनाता वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती हैं। तो अब जैसे ये मेरा होम पेज है, मैं इसके ऊपर क्लिक कर रहा हूँ तो मेरी वेबसाइट यहाँ पर ओपन हो जा रही है। अब देख सकते हो कितने आसानी से ये यहाँ पर काम कर रहा है। और अगर मुझे किसी आर्टिकल को वगैरह को पढ़ना है तो सिंपली मैं इसके ऊपर मैं क्लिक कर देता हूँ और वो जो आर्टिकल है वो मेरे सामने ओपन हो जाएगा। चलिए मैं यहाँ पर आपको कुछ ओपन कर कर दिखा देता हूँ। तो बिल्कुल आपके फ़ोन या फिर आपके लैपटॉप जैसा एक्सपीरियंस आपको यहाँ पर ब्राउजिंग का मिलने वाला है। अब आप देख सकते हो ये मेरी एक पोस्ट है, मैंने इसको लिखा हुआ था और ये कितने सही से यहाँ पर चल रही है, बिल्कुल कोई इशू नहीं है। तो यहाँ पर कहीं ना कहीं गूगल क्रोम browser या फिर किसी दूसरे browser का अगर आप इंस्टॉल करते हो तो वहाँ पर ज़रूर आपको कभी ना कभी प्रॉब्लम फेस करने को मिल जाएगी, क्योंकि वहाँ पर आपको माउस की ज़रूरत लगती है और माउस आपको लेना पड़ेगा अगर आपके पास नहीं है, और ये आपके tv के रिमोट से ही काम करते हैं। तो काफ़ी इंटरेस्टिंग दोस्तों ये browser है, आप ज़रूर यूज़ करिए। अगर आपको एज अ browser आप अपने tv में यूज़ करना चाहते हो तो Puffin TV browser को आप इंस्टॉल कर सकते हो। बाकी यहाँ पर कुछ है नहीं अबाउट में या फिर न्यूज़ का ऐसे कुछ यहाँ पर सेक्शन बना हुआ है। इसके बाद में अगर आप सेटिंग में जाते हो तो यहाँ पर आप जो है एक पासवर्ड सेट कर सकते हो। अगर आपको लगाना है तो वो आप लगा सकते हो। जब भी कोई browser पे जाएगा कुछ टाइप करने के लिए तो उससे पासवर्ड मांगेगा। और यहाँ पर आपको डिस्प्ले साइज का एक ऑप्शन मिलता है। ये फिलहाल मैक्सिमाइज है, इसको आप यहीं पर रहने दीजिए। अगर आप बेस्ट फिट कर दोगे तो थोड़ा सा क्रॉप हो जाता है चारों साइड से। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि बाय डिफॉल्ट आपको जो मिलता है वही रहने दीजिए। तो यहाँ पर काफ़ी अच्छा ये दोस्तों browser होने वाला है, तो आप इसको अपने tv में यूज़ कर सकते हैं। आप इससे फेसबुक भी लॉगिन कर सकते हैं, यूट्यूब भी यूज़ कर सकते हैं, किसी वेबसाइट को भी एक्सेस कर सकते हैं। फेसबुक का यहाँ पर कुछ आपको बाय डिफॉल्ट पेज मिलता है, आप इसको सेट भी वगैरह कर सकते हो। थिंक कि ये काफ़ी अच्छा browser है, आप इसको ज़रूर ट्राई करिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों कि ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आ गई होगी। वीडियो पसंद आ गई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट कर दें कुछ ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।